की नमाज को देखते हुए उत्तर प्रदेश की पुलिस के तमाम सीनियर अधिकारी संभल में कैंप कर रहे हैं और मुरादाबाद के डीआईजी मुनिराज से डिटेल में बातचीत की आज तक संवाददाता ने।
जब आपने कल पीस मीटिंग की थी तो उसका कुछ फायदा या उसका असर लोगों पे होता हुआ नजर आया?
आप देखिए अभी लग रहा है ना सभी लोग लोग आ रही है बाहर है साथ साथ पूरा सभी यहाँ पे कितना भी लोग है उन लोगों ने अपना वॉलंटियर्स भी दे रहे हैं। हमारा बैरिकेड वॉलंटियर्स भी दिया उन लोगों ने हमारा हमारे बैरिकेडिंग में उन लोग वॉलंटियर्स भी दे रहा है।
वॉलंटियर्स भी दिया।
उन लोगों के माध्यम से हम लोकल का लोग वेरिफिकेशन कर सकते हैं ये कहाँ से आ रहा है लोकल है और बाहर है इसे सब वेरीफाई हो जाएगी। जो हमेशा इन लोग ने इन लोग नमाज के लिए आता है और बाहर से अचानक आ इसको चेक कर देंगे। और
आधार कार्ड वगैरह भी सर पूरा चेक हो रहा है जो लोग आएंगे यहाँ पे अगर।
ये लोग बाहर का आदमी वॉलंटियर्स चेक करेंगे उनका पता है कि रेगुलर कौन आता है अचानक आ रहा है उसके हम लोगों ने रेसिडेंस उनको वेरीफाई करेंगे आइडेंटिटी वेरीफाई करेंगे।
संजय शर्मा मेरे सहयोगी इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। संजय प्लीज फ्रेम में आइए। संजय, आपसे यही जानना चाहेंगे, सुप्रीम कोर्ट में आज जिस अर्जी पर सुनवाई होनी है उसका क्या स्टेटस है?
अभी सत्रह नंबर मैटर चल रहा था जब मैं कोर्ट में से निकल के आया था और अभी मुझे लग रहा है कि लगभग आधा पौना घंटे बाद शायद ये मैटर आ जाना चाहिए, क्योंकि पैंतीसवां नंबर है, उसके पहले मथुरा जन्मभूमि का भी मैटर लगा हुआ है और इसके बाद फिर पैंतीसवां, पैंतीस नंबर मैटर है कॉज लिस्ट में जो संभल की मस्जिद का है। तो ऐसे में लग रहा है कि 12 बजे के बाद ही, या हो सकता है पोस्ट लंच भी मामला सुनवाई के लिए आए, चूंकि अभी एक मामला जो बहुत देर से चल रहा है सत्रह नंबर मैटर, वो बहुत लंबा खींच रहा है, तो इस वजह से मुझे लग रहा है कि शायद टाइम लग सकता है। और जहां तक रही बात संभल में रिपोर्ट दाखिल करने का मामला टलने की, तो इस पर हमारे सूत्र ये बता रहे हैं कि चूंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, लिहाजा जिला अदालत ने इसमें आगे सुनवाई नहीं की है और इसमें सुनवाई के लिए 8 जनवरी की तारीख लगा दी है। ये भी कहा जा रहा है सूत्रों के मुताबिक वो रिपोर्ट इसलिए भी सार्वजनिक नहीं की है और इसलिए दाखिल करने का टाइम नहीं लिया है क्योंकि जब तक रिपोर्ट लिफाफे में रहेगी तब तक गोपनीय रहेगी, जैसे ही कोर्ट में लिफाफा खुलेगा उसके बाद सारी गोपनीयता मुट्ठी बंद है तो लाख की खुल गई तो खाक की।
ठीक है
तो इसलिए उन्होंने ये तय किया है कि अभी मामला शांत भी हो जाए और सुप्रीम कोर्ट में जो मामले की सुनवाई है उस पर सुप्रीम कोर्ट का रुख भी देख लिया जाए, उसके बाद फिर आगे इस पर फर्दर देखा जाएगा।
जी संजय, ठीक संजय आप बने रहिएगा, आपका हम दोबारा रुख करेंगे। इस बीच आपको बता दें कि 24 नवंबर को ही हिंसा मामले में एक दिन पहले ही पुलिस को कामयाबी मिली। पुलिस ने कुछ हथियार जब्त किए और तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। इन तमाम मुद्दों पर मुरादाबाद के कमिश्नर अंजनेय कुमार सिंह से आज तक संवाददाता अमित भारद्वाज ने खास बातचीत की है।
ये और आपसे समझना चाह रहा हूँ कि क्या, क्योंकि अब लगभग हफ्ता बीतने को है, कोई लार्जर कंस्पिरेसी दिख रही है, भीड़ को इंस्टिगेट करने की कोशिश की गई, इस तरफ कोई एविडेंस सामने आ रहा है?
ये बिना उसके तो ऐसा हो नहीं सकता था। आज ही तीन लोगों को पहले डिटेन किया गया, उनसे पूछताछ की गई, उनकी ऑडियो भी आप सुन सकते हैं जिसमें भीड़ को इकट्ठा किया जा रहा है, बच्चों को इकट्ठा किया गया, जिनकी पढ़ने की उम्र है उनको पत्थर फेंकने में लगाया गया।
ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। महिलाओं ने छतों पर से पथराव किया, टोटली ब्रेन वॉश है। इसका मतलब कि कहीं ना कहीं इसकी प्लानिंग थी। अब ये कि इस प्लानिंग की हमें जानकारी कैसे नहीं मिली। दूसरी बात यह है कि आप देखेंगे हथियार लिए हुए भी लोग दिखाई दे रहे हैं, गन लिए भी। एक जगह पे यहाँ पे मैं जरूर मानूँगा कि हथियारों वाला एंगल हम देख नहीं पाए, लेकिन सभी घरों में अगर तलाशी करते तब भी तो आप कहते कि बेवजह एक कम्युनिटी को परेशान किया जा रहा है। मैं इतना कहूंगा कि अगर हमारा कहीं पे अगर फेलियर होगा या कहीं किसी अधिकारी के स्तर पे गलती है तो उसको हम उसको करेक्ट करने के लिए और कार्रवाई करने के लिए तैयार हैं।
आज भी तीन कंट्री मेड पिस्टल्स पुलिस ने रिकवर किया है, तो क्या ये सब इस्तेमाल हुआ था उस वक्त जब बलवा हो रहा था, हंगामा हो रहा था?
या तो इस्तेमाल हुआ था या इस्तेमाल करने के प्रयोजन से लाया गया था। इन सारी चीजों को इसी इस रिकवर किया जा रहा है और वो सारा कुछ सीसीटीवी कैमरे के फुटेज और ड्रोन कैमरे के फुटेज इत्यादि के आधार पर ही किया जा रहा है, लोगों से पूछताछ के आधार पर ही रिकवर किया जा रहा है। निश्चित रूप से इसमें एक प्लांड वे में एक साजिश रची गई। आप देखिए ना, उसी समय सोशल मीडिया पे सारी चीजें इस तरीके से नैरेटिव गढ़े जाने लगे घटना होने के उपरांत ही कि देखो ऐसे हो गया, ये अचानक से नहीं हो सकता।
एंटिटीज हैं इसमें आपको लग रहा है, या फिर कोई बाहर से कई बार हमने देखा इस तरह के बवाल के पीछे कई बार इंटरनेट के थ्रू बहुत ज्यादा फॉरेन लैंड से इंस्टिगेट किया जा रहा है, तो किया जाता है, तो ऐसा कुछ एंगल देखने को मिल रहा है?
इसको रूल आउट नहीं कर सकते कि पोलिटिकल भी उद्देश्य रहा हो। आपने देखा होगा इसमें वहां के माननीय सांसद को नामजद किया गया है और आधार पर नामजद किया गया है, साक्ष्यों के आधार पर। वहां के माननीय विधायक के पुत्र को भी नामजद किया गया है साक्ष्यों के आधार पर। तो पॉलिटिकल चीजों से हम इनकार नहीं कर सकते।